Registration करने के लिए सबसे पहले आपको वीसीआई की official website V C I dot admissions dot N I C dot in पर आना है। यहाँ पे फिर आपको click here for online registration पे क्लिक करके आप अगर आप मोबाइल से कर रहे हो तो डेस्कटॉप मोड में ऑन कर लेना। फिर इसके बाद आपको न्यू रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, इस वाले बटन पे। आप चेक कर लेना कि आपका डैश डेस्कटॉप मोड में होना चाहिए अगर आप मोबाइल से कर रहे हो। ये सारे इंस्ट्रक्शंस आपको दिए गए हैं, तो एक बार आप इसको केयरफुली पढ़ सकते हो। हालांकि इसकी कोई ज़्यादा नीड नहीं होती है, तो मैं यहाँ पे डायरेक्ट जो यहाँ पे पासवर्ड वगैरह है वो भी आप देख सकते हो कि आपका आठ डिजिट का होना चाहिए, स्मॉल लेटर, स्पेशल कैरेक्टर सब कुछ होना चाहिए। उसके बाद आप यहाँ पे I agree पे क्लिक कर देना। यहाँ पे फर्दर उसके बाद आपको अपना रोल नंबर डालना होगा, एप्लीकेशन नंबर neet का neet का यहाँ पे डालना होगा। तो फर्दर ये सारा चीज़ आप यहाँ पे फिलअप कर लोगे कैंडिडेट ने। ध्यान रखना जो भी यहाँ पे डिटेल फिलअप कर रहा है वो सारा कुछ आपका सही होना चाहिए। ये सब फिलअप करने के बाद सबमिट पे क्लिक करते ही आपकी स्क्रीन पे कुछ ऐसा आएगा। अब यहाँ पे आपको अपना एप्लीकेशन नंबर और आपका जो फॉर्म है वो फिलअप करना होगा, राइट। देखो आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो गया, लेकिन आपको यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप करना होगा। इसके लिए कुछ जो चीज़ें हैं वो ऑलरेडी यहाँ पे आपका रहेगा, जैसे कि आपकी जेंडर क्या है, नेशनलिटी क्या है, आपका कैटेगरी क्या है, ये ऑटोमेटिकली रहेगा। मोबाइल नंबर भी आप यहाँ पे वेरीफाई कर लेना और आपका ईमेल आईडी जो है यार वो आपके उस पर ओटीपी जाएगा, मोबाइल पे भी ओटीपी जाएगा। तो यहाँ पे दोनों पे टिक होना चाहिए, जिससे आपका ये दोनों वेरीफाई हो जाएगा। फिर आप अपना यहाँ पे रिलीजन सेलेक्ट कर लेंगे, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब हैं भाई भाई, जो कुछ भी आपको सेलेक्ट करना हो उसके अकॉर्डिंग आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे, राइट। उसके बाद आपको करना क्या होगा, आपको अपना क्लास ट्वेल्व का जो डिटेल है, यानी कि आपने किस ईयर में पास आउट किया है, रोल नंबर क्या है, स्कूल का नेम और एड्रेस क्या है, ये सब कुछ आपको ऊपर से यहाँ पे फिलअप कर देना होगा। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे जो क्लास ट्वेल्व का जो मार्क्स है, राइट, यानी कि आप पास हो तो हंड्रेड में से आप कितना मार्क्स पाए हुए हो, मैक्सिमम मार्क्स और ऑप्टेन, यानी कि कितना आपको मार्क्स मिला हुआ है क्लास ट्वेल्व में subject wise, like physics, chemistry और हम बात करें इंग्लिश और बायोलॉजी में। तो ये अब आपको फिलअप कर देना है। जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे मैं फिलअप कर दिया हूँ। तो इस तरीके से आप लोग को कर लेना है, राइट। उसके बाद अगर हम बात करें आगे का जो प्रोसेस है तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। और यहाँ पे ध्यान रखना कि आपका जो क्लास ट्वेल्व का रिजल्ट है तो उसको देख कर ही फिलअप करना, कोई मिस्टेक वगैरह मत करना यार, जिससे आगे चल के आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। और हाँ, किसी भी स्टूडेंट को यार देखो अगर आपने लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दो। और इसके बाद आपको फिर से यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देना, सेव एंड नेक्स्ट पे। अब जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक कर देते हो फिर आपके पास यहाँ पे आपका जो डिटेल है, एड्रेस है, वो फिलअप करने के लिए आ जाता है। काफ़ी सारे स्टूडेंट को प्रीमिसेस का मतलब नहीं समझ में आता है, तो ये हिंदी में अगर हम थोड़ा बात करें तो इसका मतलब होता है हाउस नंबर। और सब लोकेलिटी में यहाँ पे अपना तहसील भी भर सकते हो और विलेज या फिर सिटी का नेम और आपका स्टेट क्या है, डिस्ट्रिक्ट क्या है, पिन कोड क्या है आपके जो है बेसिकली एड्रेस का, तो वो भी आप यहाँ पे फिलअप कर सकते हो। जैसे कि ये मेरा स्टूडेंट है Personalized Counselling का, हरियाणा से अजय, तो मैं यहाँ पे इनका फिलअप कर दिया करनाल डिस्ट्रिक्ट से, राइट। तो ये आप भी अपने अकॉर्डिंग फिलअप कर दोगे, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। अब यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, जब आप अपना ऊपर फिलअप करोगे तो सेम एज कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस पे क्लिक करोगे तो नीचे वाला जो रहेगा वो भी सेम ऊपर वाला हो जाएगा। अब यहाँ पे मेक श्योर कि आप लोग अपना जो, अ, मोबाइल नंबर है यार उसको भी वेरीफाई एक बार ज़रूर कर लेना यार, जिससे आगे चल के आपको प्रॉब्लम नहीं आएगा। इसके बाद यहाँ पे आई हियर बाई और डिक्लेरेशन पे क्लिक करके आप चेक कर लेना सारा डिटेल कि कोई मिस्टेक वगैरह तो नहीं हुआ है, ठीक है। तो अब देखो यार आपकी स्क्रीन पे कुछ ऐसा आएगा, यानी कि आपका एप्लीकेशन फॉर्म भी कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे यार आप लोगों को मैं एक चीज़ बता दूँ, अगर आपने अपना मोबाइल नंबर नहीं, अ, वेरीफाई किया हुआ है तो यहाँ से कर सकते हो। यहाँ पे सिंपली आपको क्लिक करना है, आपके नंबर पर एक ओटीपी जाएगा सिक्योरिटी पिन डालने के बाद, ओटीपी को यहाँ फिर आपको डालना पड़ेगा एंड उसके बाद आपका ओटीपी चला जाएगा, ठीक है, आपके नंबर पर। तो फिर उसके बाद आपका ये भी वेरीफाई हो जाएगा। अ, तो चलिए मैं यहाँ पे यार ओटीपी डाल देता हूँ और उसके बाद मैं आप लोग को बता दूँ यार कि आप देखेंगे यहाँ पे मोबाइल और ईमेल आईडी दोनों पे यहाँ पे टिक टिक का निशान हो गया है, राइट। तो ये दोनों वेरीफाई हो चुके हैं। अगर नहीं वेरीफाई करते तो ये टिक का निशान नहीं रहता। अब आपको सिंपली यहाँ पे पेमेंट करना होगा। मैं एक चीज़ बता दूँ, पेमेंट आपकी कैटेगरी के ऊपर ऊपर डिपेंड करेगा। अगर आप जनरल से हो तो एक हज़ार, O B C W S का नौ सौ, एस सी एस टी का पाँच सौ रुपये मात्र लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग को कर लेना है। सिंपली यहाँ पे बैंक ऑफ बड़ौदा पे क्लिक करेंगे, payment proceed for payment and after that आपको ये दूसरे पेज पे रीडायरेक्ट कर देगा। अब यहाँ से आप चाहें तो आप यूपीआई की भी हेल्प ले सकते हैं, फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम, किसी के भी थ्रू करेंगे। सिंपली आपको यहाँ पे यूपीआई आईडी फिलअप कर देना होगा, राइट। तो जिस पे भी आपको करना है सबसे पहले आपको उस पर क्लिक करना है, उस, अ, आइकन पे, और उसके बाद आपको यहाँ पे उसका यूपीआई आईडी डालना होगा। अगर आपको लाइक नहीं आता, जैसे कोई हमारा Personalized Counselling का स्टूडेंट है, मुझे बोल देना, पेमेंट कर देना, आप अपना फीस मैं कर दूंगा आपका, ठीक है। तो पेमेंट करने के बाद आपका जो ऐसा कुछ डैशबोर्ड शो करेगा एंड आफ्टर डैट आपके फिर यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा चॉइस फिलिंग अवेलेबल। अब 10 जैसे ही आज बच जाएगा उन्नीस, अ, उनतीस तारीख को, उसके बाद चॉइस फिलिंग अवेलेबल होगा, तो वो भी मैं आपको आगे बता रहा हूँ। सो फिर से यहाँ पे अपने न्यू पासवर्ड से लॉगिन करने पे आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा। यहाँ पे आपको लॉगिन पे क्लिक कर देना है एंड आफ्टर डैट आपके स्क्रीन पे कुछ ऐसा इंटरफेस नज़र आएगा। अब यहाँ पे आपके चॉइसेस टोटल फिफ्टी फाइव यहाँ पे कॉलेजेज अवेलेबल है, इंक्लूडिंग आपके गवर्नमेंट एंड प्राइवेट। और गवर्नमेंट प्राइवेट की जो लिस्ट है वो मैंने अपने Telegram पे ऑलरेडी अपलोड कर रखा है, तो वहाँ पे आप जाकर उसको डाउनलोड करके देख सकते हैं। वीसीआई की वेबसाइट पे भी आपको ये चीज़ देखने को मिल जाएगा, official website पे। अब यहाँ पे ये सबसे इम्पॉर्टेंट बात आती है कि आप अपना चॉइस फिलिंग कैसे करेंगे, और ये आपका मैटर करता है आपके जो रैंक है उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। अब यहाँ पे देखो बात आती है कि अगर आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप हमारी हेल्प ले सकते हैं, जिससे आपके रैंक पे बेस्ट से बेस्ट क्या आपको कॉलेज मिल सकता है। और आपको अगर प्रेफरेंस ऑर्डर चाहिए तो आप इनरोल कर सकते हैं, कोई फोर्स नहीं है। आगे आगे वाले जो आपका पाँच साल है, साढ़े पाँच साल है, आपका पूरा इस पर डिपेंड करेगा, राइट। तो इसमें रिस्क आप मत लीजिएगा। आपको कैसे फिलअप करना होगा, और जो स्टूडेंट ऑलरेडी हमारे इनरोल्ड है, आप लोग को जो मैंने ऑर्डर आगे दूंगा या फिर दे दिया हूँ तो उसको आप लोग को फॉलो करना है। देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पे अगर आप चाहें तो यहाँ पे आप गवर्नमेंट एंड प्राइवेट कॉलेजेस की लिस्ट भी देख सकते हैं, राइट। जैसे कि यहाँ पे अभी हम आपको बता दें, इंस्टीट्यूट टाइप में अगर आप जाएंगे तो आप जो भी चाहें वहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं, और यहाँ पे आप सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ जो भी है बेसिकली लिस्ट देख सकते हैं। अब मान लीजिए हमें, और जैसे कि आपका अगर रैंक काफ़ी ज़्यादा है तो आप ट्राई करिएगा कि आप सारे के सारे यूनिवर्सिटी को फिलअप करिएगा, जो भी आपको लगे आपके स्टेट के अकॉर्डिंग, आपके घर के आसपास जो भी हो कॉलेज, उसके अकॉर्डिंग आप कर सकते हैं। सबसे पहले मान लीजिए अगर हमें आ, मैं आपको just as a randomly fill up कर रहा हूँ एज अ डेमो पर्पज़ से, राइट। मान लीजिए अगर हमें पंतनगर का कॉलेज सेलेक्ट करना है, ठीक है, तो यहाँ पे आप देखिए मैंने इस पर क्लिक किया, इस ऐड वाले ऑप्शन पे, ये आप अपने मोबाइल से भी आराम से कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद मान लीजिए मैंने कोई ये कॉलेज सेलेक्ट कर दिया आपका college of veterinary and animal science Bikaner. मान लीजिए मैंने मथुरा वाला भी कॉलेज सेलेक्ट कर दिया, और मान लीजिए मैंने यहाँ पे आनंद वाला कॉलेज सेलेक्ट कर दिया, ठीक है। तो ये देखिए आपको मैंने दिखा दिया कि इस तरीके से सेलेक्ट करते हैं। अब ये प्रेफरेंस जो ऑर्डर है ये आपका मैटर करता है। मान लीजिए अगर हमें बीकानेर वाले कॉलेज को ऊपर ले जाना है तो हम ऐसे ऊपर कर देंगे, और अगर इसको नीचे करना है तो नीचे। तो आप देख रहे हो ये नीचे हो गया। तो डाउन वाले ऑप्शन पे यहाँ पे आप देखिए ये जो डाउन है ये अप है। अगर आप इस पर अप पे क्लिक करेंगे तो ये ऊपर चला जाएगा, डाउन पे क्लिक करेंगे तो ये आपका नीचे आ जाएगा। तो इस तरीके से आप अप डाउन कर सकते हैं। हालांकि जो Personalized Counselling के स्टूडेंट है, जो मैंने आपको ऑर्डर दिया है वही आप लोगों को फॉलो करना होगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे सारे कॉलेजेस को सेलेक्ट करके ऐड कर करते चले जाएंगे। आप चाहें तो जो ऑर्डर आपको आ, मैंने दिया हुआ है उसको ही उसी ऑर्डर में आप चाहें तो यहाँ से ऊपर सर्च कर कर भी यहाँ पे आप उसका नाम यहाँ से भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो इस तरीके से भी आप कर सकते हैं, राइट। जैसे कि मैंने कर दिया। अब ये मान लीजिए आप सब कुछ कर देते हैं, फिर आपको यहाँ पे आ, ये ऑप्शन दिख जाएगा, राइट, सेव वाला, राइट। अब इस सेव वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, ऐसे कर देना है, ओके, राइट। अब देखिए ये आपका 19 मिनट के लिए एक बार अगर यहाँ पे करेंगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा जो करंट सेशन होता है 19 मिनट तक का होता है। तो उसके पहले यहाँ पे सेव और क्लिक कर दीजिएगा, जिससे आपका ये फिर से आउट नहीं होगा, आपको एरर नहीं शो करेगा। अब save and go go to home पे क्लिक करेंगे तो आप देखिए यहाँ पे आपका टेन यहाँ पे सेलेक्ट हो चुका है चॉइसेस, और जो अनफिल्ड चॉइसेस हैं ये इतने हैं। तो यहाँ पे देखिए आपका स्टेटस अनलॉक शो कर रहा है। तो देखिए आपको लॉक करने के लिए मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा। सिंपली आप चॉइस लॉकिंग पे क्लिक करेंगे। चॉइस लॉकिंग आप एक बार पहले देख लेंगे अच्छे से, उसके पहले उसके पहले आपको अच्छे से अपना प्रेफरेंस ऑर्डर देख लेना, उसके बाद ही लॉक करना। अगर आप एक बार लॉक कर देंगे तो फिर आप फर्दर जो है आपका वो आप नहीं इसमें चेंज कर पाएंगे। तो मेक श्योर कि आप अच्छे से अपना ऑर्डर देख लीजिएगा। ये मैंने जस्ट एज अ रेंडमली ऐसे फिलअप कर दिया है, ठीक है। तो आपको इसको नहीं फॉलो करना है, आपको जो भी ऑर्डर है एक सिस्टमेटिक उसको फॉलो करना है। अगर कोई दिक्कत आए तो आप इनरोल कर सकते हैं, जो स्टूडेंट इनरोल नहीं किए और उनको हेल्प की नीड है तो। अब यहाँ पे आपको क्या करना होगा, I agree वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा, राइट। अब जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पे पासवर्ड मांगेगा। अब पासवर्ड डाल के जैसे ही आप यहाँ पे अपना जो पासवर्ड आपने बनाया हुआ है यहाँ पे यस लॉक पे क्लिक करेंगे, उसके बाद आप कुछ भी यहाँ पे चेंज नहीं कर पाएंगे। और ये लॉक करना भी मैंडेटरी है जब आप अपना पूरा चॉइस अच्छे से फिलअप कर लेंगे उसके बाद। तो ये मैंने आप लोग को बता दिया। कोई भी अगर नीट की हेल्प है सो आप डेफिनेटली नीचे लिंक मिल जाएगा, आप जाकर व्हाट्सएप पे मैसेज करेंगे, आप वहाँ पे ऑटोमेटिकली मैसेज चला जाएगा। अगर आप फर्स्ट टाइम मैसेज कर रहे हैं सारा डिटेल मिल जाएगा, फिर वहाँ से आप इनरोल कर पाएंगे, ठीक है। Thank you so much for watching this video and good luck, और लॉग आउट भी कर देना।